तो हेलो दोस्तों, my name is Aman Malik and welcome back to another video. अब देखो, एडिटिंग की दुनिया में cuts तो बहुत सारे हैं, बट यहाँ पर मैं बात करूंगा सिर्फ चार मेजर cuts की। ये जो चार मेजर कट हैं ये हर जगह यूज होते हैं, आपने देखे होंगे, शायद आपको उनके नाम ना पता हो, लेकिन जब मैं आपको उनकी वर्किंग बताऊंगा, उनका यूज बताऊंगा, तब आप समझ जाओगे कि मैं कौन से कट की बात कर रहा हूँ। एक बात मैं आपको और बता दूं कि filmmaking और एडिटिंग एक ऑन गोइंग प्रोसेस है, यहाँ पर कोई फिक्स्ड रूल्स नहीं है। फिल्म मेकर्स आए दिन ये रूल्स तोड़ देते हैं और कुछ नया क्रिएट कर देते हैं और वो ऑडियंस को पसंद भी आ जाता है, वो देखने में अच्छा भी लगता है। तो कुछ सेट रूल्स नहीं है, बट हाँ कुछ चीजें बना दी गई हैं, कुछ चीजों के नाम दे दिए गए हैं, वही मैं आज यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। तो जो सबसे पहला कट है उसका नाम है j cut. अब आप सभी लोगों ने जो भी एडिटिंग कर रहे हैं j cut का नाम तो सुना ही होगा। देखो j cut का सिंपल सा यही मतलब है कि अगले सीन की ऑडियो आपको पिछले सीन से ही सुनाई देने लगती है। कंफ्यूजिंग सा लग रहा होगा, लेकिन इस एग्जाम्पल के बाद से कंफ्यूजन खत्म हो जाएगी। तो अब बात करते हैं j cut के भाई की, जिसका नाम है L cut. L cut भी बिल्कुल सेम इसी की तरह है, बट इसका अपोजिट है। और यहाँ पर भी मैं आपको अगर L cut समझाने बैठूंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, इससे बेहतर है कि आप ये एग्जाम्पल देख लो। तो यार L cut जो होता है वो हमारे कॉन्वर्सेशन जो सीन होते हैं, जो आप फिल्म्स में मूवीज में देखते हो, वहां पर L cut का बहुत ज्यादा यूज होता है, जिससे कि जो कॉन्वर्सेशन होती है बिटवीन टू कैरेक्टर्स वो काफी स्मूथ लगती है और नेचुरल लगती है। देखो L cut का यहाँ पर यही मतलब है कि आपको प्रीवियस ऑडियो पर नेक्स्ट विजुअल देखने को मिल जाता है। I know j cut और L cut में बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, बट यहाँ पर मैंने जो आपको एग्जाम्पल दिए हैं I hope आप उससे कंफ्यूज नहीं होगे। अब हमारा जो तीसरा कट है उसका नाम है jump cut. नाम ही की तरह बहुत सिंपल है, बट बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग कट है। jump cut के बारे में भी आप लोगों ने सुना ही होगा। jump cut का अगर मैं आपको सीधी डेफिनेशन दूं तो jump cut का हम यूज करते हैं to speed up the time, मतलब एक बहुत बड़ी चीज को दिखाने के लिए हम jump cut का यूज करते हैं, उसको एक कम टाइम में दिखाने के लिए।
Six o'clock, and we haven't sold so much as a fur.
जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि to speed up the time, मान लो अगर कोई दो मिनट का सीन है तो मैं उस सीन को jump cut की मदद से सिर्फ दस सेकंड में भी दिखा सकता हूँ। बेसिकली वही मतलब निकल के आ रहा है कि to speed up the time. अब जो हमारा आखिरी कट है ये बहुत ही ज्यादा लेजेंडरी कट है, मतलब जो सिनेफाइल्स हैं, जो बहुत ज्यादा मूवीज देखते हैं, उन्होंने match cut के बारे में सुना होगा और match cut की हिस्ट्री भी पढ़ी होगी और match cut इतनी अच्छी तरीके से बहुत जगह पर यूज हुआ है वो भी उन्होंने देखा होगा। तो देखो match cut की सिंपल सी डेफिनेशन यही है कि तो दोनों सीन जो अलग अलग जगहों पर अलग अलग सिनारियोज में शूट हुए हैं उन सीन को आपस में जोड़ देना और उनका एक्शन मैच करा देना, इसको हम कहते हैं match cut. अब देखो जो लेजेंडरी match cut है जो फिल्म्स में यूज हुए हैं, वो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है लॉरेंस ऑफ अरेबिया का।
और 2001 आ स्पेस ओडेसी। तो ये जो मैंने आपको दो एग्जाम्पल दिए हैं, ये ग्रेटेस्ट एग्जाम्पल हैं in the film making industry और इन दी सिनेमा इंडस्ट्री। लेकिन match cut बहुत सारे यूट्यूबर्स भी यूज करते हैं एक सीन से दूसरे सीन में आने के लिए, और वो काफी सीमलेस प्रोसेस लगता है। तो यार यही कुछ चार cuts थे, ये तो आठ हो गए। तो यार यही कुछ चार cuts थे जो मैं आपको बताना चाहता था। अगर आप एक एडिटर हो तो आपको कम से कम ये चार cuts के बारे में तो पता होना ही चाहिए। अगर आप कहीं इंटरव्यू देने जा रहे हो या फिर किसी से बात भी कर रहे हो जनरली editing के बारे में, तो इन cuts का जिक्र होता रहता है। और अगर आपको इन cuts के बारे में पता होगा तो आप इनको अपनी editing जर्नी में अप्लाई भी करोगे और ये एक अच्छा रिजल्ट देते हैं। तो यार बस इस video में इतना ही, और अगर आपको और इस तरीके की editing थ्योरीज वाली video देखनी है तो मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बता देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली video में, तब तक के लिए stay healthy, stay safe and Aman out.